Hello everyone, welcome to Abhipsa education for excellence. तो अध्याय तीन मैट्राइसेस में दो वीडियो आ चुके हैं और दो वीडियो में इस पूरा ये मैं पूरा यहाँ पे आप लोग का जो बेसिक्स है वो पूरा खत्म कर चुका हूँ। और इसमें मैं आप लोगों को बताया था पहले वीडियो में कि एक अंक का एक क्वेश्चन, छह अंक का एक क्वेश्चन। तो आज से मैं एक अंक के एक क्वेश्चन इस वीडियो में खत्म करूंगा और अगला वीडियो में मैं छह नंबर के क्वेश्चन डील करने वाला हूं। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब समझे दया, इसका मतलब ये है कि अब आपको ये चीज पढ़ के रखना पड़ेगा, क्योंकि अभी क्वेश्चन में डायरेक्ट देखना, पहला ही क्वेश्चन परिवर्त आव्यूह वाला, व्युत्क्रम आव्यूह वाला मैं करवाने वाला हूँ, पहला ही क्वेश्चन है। तो आपको क्या मालूम है कि क्या होता है, क्या ए ट्रांसपोज क्या होता है आप लोगों को मालूम है क्या, परिवर्त आव्यूह को कैसे शो करते हैं आप लोगों को मालूम है क्या, क्या समानता आव्यूह की समानता मालूम है क्या, योग, व्यवकलन, गुणनफल, अदिश गुणनफल सब बात करने वाला हूँ। तो इसका मतलब आप लोग पहले के वीडियो को आप लोग देख के आए होगे ना और समझे होगे और मस्त फेयर कॉपी में बेहतरीन टाइप से नोट करे होगे। तो आप लोग को ये जो क्वेश्चन है, देखो पहला क्वेश्चन एक नंबर के लिए आया, हर साल आ रहा है। अब मैं लिख रहा नहीं हूँ कि ये इस साल आया इस साल आया है, ठीक है। तो आप लोग को ये क्वेश्चंस बनना चाहिए अगर आप लोग इससे पहले वाले वीडियो में पूरा कंप्लीट करें तो। चलो question number one, question number बोल रहा है यदि आव्यूह, अभी एक एक नंबर का क्वेश्चन करा रहा हूं, यदि आव्यूह ए बराबर इतना हो तो दिखाइए कि ए डैश का डैश बराबर ए है, ठीक है। ए डैश का मतलब ट्रांसपोज होता है परिवर्त आव्यूह। तो चलो हम लोग को हल लिखा मैं, हम लोग को क्या दिया है, आव्यूह ए दिया हुआ है। चलो तो आव्यूह ए लिख लेते हैं। आव्यूह ए क्या दिया है, तीन minus two seven zero five eight. आप लोग बता सकते हो कि कितने बाई कितने का आव्यूह है? हाँ सर बता सकते हैं ना, इसमें कौन सी बड़ी बात है सर, आव्यूह तो बताना है। तो ये देखो सर, ये हो गया पहली पंक्ति, ये सर दूसरी पंक्ति, ये सर पहला स्तंभ और ये सर दूसरा स्तंभ और ये हो गया सर तीसरा स्तंभ। बड़ी बात क्या है, तो हम लोग कैसे लिखते हैं कोटि, पहले क्या लिखते हैं, पंक्ति की संख्या कितनी है दो, उसके बाद स्तंभ की संख्या कितनी है तीन, तो दो बाई तीन का आप लोग को एक आव्यूह दिया है प्यारा सा। अब अगर मैं इसका ए ट्रांसपोज निकाल दूं, परिवर्त आव्यूह, इसको ऐसे करके भी शो करते हैं, ए टी से भी कभी कभी शो करते हैं, ए कैपिटल टी से भी कभी कभी शो करते हैं, तीनों का मतलब एक है। हम लोग को यहाँ पे देखो ए डैश दिया हुआ है, तो सबसे पहले ए डैश निकालूंगा तो क्या हो जाएगा, जो पंक्ति में है उसको सिंपली स्तंभ में बदल दो। तो देखो तीन माइनस दो और माइनस सात, किसमें, पंक्ति में स्तंभ में लिख देता हूँ, तीन माइनस दो और सात है ना, माइनस सात नहीं है, माइनस सात तो नहीं बोला, चलो ठीक है। अब क्या है, दूसरी पंक्ति को दूसरे स्तंभ में बदल दो, दूसरी पंक्ति में क्या है उसको स्तंभ में बदल देता हूँ। देखो zero five eight, zero five eight, ये क्या आ गया, ये क्या आ गया, मेरा परिवर्त आव्यूह आ गया। अब हमेशा देखो परिवर्त आव्यूह में पंक्ति स्तंभ में चेंज तो होता ही है, साथ ही साथ कोटि भी चेंज हो जाती है। अगर आप लोग ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे आप कितने कॉलम है, यहाँ पे आप लोग कितने कॉलम देख पा रहे हो, सॉरी ये तो पंक्ति है, पंक्ति एक, पंक्ति दो, पंक्ति तीन, मतलब तीन पंक्ति है और कॉलम कितने, कॉलम कितने, दो कॉलम है। तो कितना हो जाएगा, तीन पंक्ति गुणा दो कॉलम। ये देखो पलट गया। अभी क्या आया है, ए डैश आया है, ए डैश हम लोगों को क्या निकालना है, ए डैश, ये ए डैश तो हम लोग निकाल लिए, ए डैश का डैश निकालना है, ए डैश का डैश निकालना है, मतलब, मतलब ये जो ए डैश है ना, ये डैश, ये ए डैश, इस ए डैश का परिवर्त आव्यूह निकालना है, इस ए डैश का परिवर्त आव्यूह निकालना है। तो इसको देखेंगे तो इसमें जो पंक्ति है ना उसको स्तंभ में चेंज कर दो, तो जो पंक्ति है उसको स्तंभ में चेंज कर देता हूँ। क्या है ये पंक्ति है तीन जीरो, तो इसको स्तंभ में रख दो तीन जीरो। अब माइनस टू फाइव, यहाँ पे लिख दो माइनस टू फाइव। अब पंक्ति में क्या है सेवन एट, तो स्तंभ में लिख दो सेवन एट। अब इसमें क्या है, ये भी बदलेगा, ये भी बदलेगा, क्योंकि इसका परिवर्त निकाला हूँ, तो कितना हो जाएगा दो गुणा तीन, ये पलट जाएगा भाई, जो पंक्ति गुणा स्तंभ है वो पलट जाएगा। वो देखो मैं पलटा पलटा दिया, तो चेक कर लेते हैं, दो पंक्ति है क्या, हाँ सर ये देखो सर दो पंक्ति, तीन स्तंभ है क्या, हाँ सर ये देखो एक स्तंभ, दो स्तंभ और ये तीन स्तंभ, ठीक है। अगर आप लोग गौर कर पा रहे हो तो यही आव्यूह क्या ए की वैल्यू है क्या, ए आव्यूह है क्या, देख लो three three minus two minus two seven seven zero zero five five eight eight. उसका मतलब मैं लिख सकता हूँ कि ए डैश का डैश बराबर यहाँ पे ए आ गया, ए आ गया। और ये गुणधर्म भी होता है, अगर वस्तुनिष्ठ आया, वैसे तो आता नहीं, अगर आया तो गुणधर्म में दे सकता है। ए परिवर्त का परिवर्त क्या होता है, तो ए परिवर्त का परिवर्त होता है ए। तो हम लोग सिद्ध कर दिए, हम लोग सिद्ध कर दिए। ये एक मार्क्स के लिए पूछा गया था और आप लोग को ऐसे करके राइट करके एक अंक यहाँ पे मिल जाएगा, एक अंक मिल जाएगा। ये देख लो, कोई बड़ी बात है क्या इसमें? हाँ बड़ी बात है। चलो question number two, question number two, यदि ए बराबर इतना और बी बराबर इतना दिया हुआ है तो A plus B, A plus B, अब इसका सम निकालना है, ए प्लस बी, ठीक है भाई, ए प्लस बी करिए ना, कर देता हूँ, ये ए प्लस बी, तो ए क्या है, ए यहाँ पे दिख पा रहे हैं क्या? हाँ सर दिख पा रहे हैं सर, ए की A square plus B square, B square plus C square, इसी टाइप से तो दिख रहा है, A square plus C square और यहाँ पे A square plus B square, ये क्या हो गया, आव्यूह ए हो गया। उसके बाद क्या है प्लस, तो यहाँ पे मैं प्लस डाल देता हूँ। उसके बाद क्या लिखूँ, ये देखो बी, आव्यूह बी की वैल्यू लिख दो भाई, क्या है two A B, two A B, फिर यहाँ पे two B C, two B C minus two A C, और माइनस ए बी। अगर आप लोग पहले का वाला वीडियो देखे होंगे तो मैं बोला हूँ कि आव्यूह का योगफल तभी संभव है यदि वो सेम कोटि के हो। तो पहले तो सेम कोटि के दोनों आव्यूह होना चाहिए। देखो ये कितने कोटि के है, पंक्ति गुणा स्तंभ क्या है ये, इसकी कोटि क्या है two cross two, two cross two, इसकी भी कोटि क्या है टू क्रॉस टू। तो पहला कंडीशन तो है सेम कोटि के होना चाहिए, तो देखो भाई सेम कोटि के है। अब सेकंड कंडीशन क्या है, ये संगत अवयव के साथ जुड़ते हैं, संगत अवयव के साथ जुड़ते हैं, मतलब कि ये वाला जो पार्ट है इससे जुड़ने वाला है, ये इससे जुड़ने वाला है, ये इससे जुड़ने वाला है और ये इससे जुड़ने वाला है, इसके अपने संगत अवयव से जुड़ते हैं। तो यहाँ पे क्या आया जोड़ने के बाद ए प्लस बी, मेरा ए प्लस बी की वैल्यू क्या है, देखो इसको इससे अगर मैं जोड़ दूँ तो क्या आएगा A square, A square plus B square plus two A B आया, ठीक है। अब इसको मैं इससे जोड़ दूंगा तो क्या आएगा B square plus C square plus two B C, ये आएगा A square plus B square plus two B C. अगर आप लोग इतने समझदार हो गए हो तो बताओ क्या आएगा, A square plus C square minus two A C, A square plus C square minus two A C, उसके बाद क्या आएगा A square plus B square minus A B. यहाँ पे यहाँ पे टू नहीं दिया है, ओके कोई बात नहीं, ये हो जाएगा A square plus B square plus B square minus A B minus A B. हो गया क्या बताओ, हो गया क्या बताओ, हाँ ठीक है, क्लियर है। अब देखो कई लोग आके ना यहीं पे छोड़ देते हैं, यहाँ पे नहीं छोड़ना क्योंकि देखो सूत्र में आ रहा है, सूत्र में आ रहा है, तो ध्यान से देखो ए प्लस बी क्या आने वाला है, ए प्लस बी अभी क्या आने वाला है, ध्यान से देखो, क्या ये A square plus B square plus two A B इसका फॉर्मूला है क्या, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, क्लियर है। ये किसका फॉर्मूला है, A square plus B square है क्या यहाँ पे, क्लियर। अरे यहाँ पे तो B square plus C square है, तो देखो गलती से मिस्टेक हो गया, इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं है। इसमें क्या है B square plus C square plus two B C, तो ये किसका फॉर्मूला आ जाएगा, बी प्लस सी का होल स्क्वायर आ जाएगा, ये बी प्लस सी का होल स्क्वायर आ गया। यहाँ तक क्लियर है क्या प्यारो बच्चों। अब ये किसका formula, A square plus C square minus two A C है, देखो माइनस लगा है तो ये इसका फॉर्मूला होगा ए माइनस सी का होल स्क्वायर, ये फॉर्मूला तो मालूम होगा भाई। अब ये किसी फॉर्मूला में नहीं है, A square plus B square minus A B है, टू रहना चाहिए था, टू तब फॉर्मूला में आता, तो ये किसी के फॉर्मूला में नहीं है तो इसको ऐसे लिख दो A square plus B square minus A B. तो ये हो गया मेरा आंसर, ये हो गया मेरा आंसर। एक मार्क्स का क्वेश्चन है, बताओ इतना इजी क्वेश्चन दुनिया में कभी फ्रेम होगा क्या? मेरे को तो लग रहा है होगा कि नहीं होगा, पर होता है और होगा। क्लियर है क्या बोलो, क्लियर है क्या बोलो, यहाँ तक बात क्लियर है क्या? चलो तो आगे बढ़ते हैं। अब ए प्लस बी इसमें भी डायरेक्ट है, अब आप लोग करोगे, देखो ये बार बार पूछते जा रहे हैं ना करके मैं अब ले लिया हूँ। चलो तो ए प्लस बी, तो सबसे पहले आव्यूह ए बोलो क्या है मेरा, A B minus B A, okay sir, plus आव्यूह बी कुछ दिख रहा है क्या?
ए बी बी ए। अब सबसे पहले तो कोटि देख लेना भाई, कोटि क्या है, दो बाई दो की कोटि है, ये दो बाई दो की कोटि है, ये भी दो बाई दो की कोटि है। अब मैं संगत अवयव से जोड़ देता हूँ इसको, मतलब ये इससे जुड़ेगा, ये इससे जुड़ेगा, आपको ये करने की ज़रूरत नहीं है ऐसे बताने की, ये इससे जुड़ेगा, ये इससे जुड़ेगा, वो तो मैं बता रहा हूँ आप लोग को। और अपने फेयर कॉपी में लिखना ताकि अभी पंद्रह दिन बाद कॉपी खोलो तो समझ आए क्या किए हम लोग। तो ए प्लस बी क्या आने वाला है, ए प्लस बी क्या आने वाला है, चलो जोड़ो भाई, A plus A, A plus A, ये हो गया A plus A, okay sir. ये हो जाएगा बी प्लस बी, बेहतरीन सर, बी प्लस बी, ये हो जाएगा minus B plus B, minus B plus B, और ये हो जाएगा ए प्लस ए, ये हो जाएगा A plus A, okay sir. तो ए प्लस बी क्या आया, ए प्लस बी आया, ए प्लस ए क्या होता है, A plus A two A, B plus B two B, और यहाँ पे ध्यान से देख रहे होगे टू बी, देखो टू बी बोल के टू ए लिख रहा हूँ, minus plus B minus B cancel हो गया, तो क्या आ जाएगा जीरो, ए प्लस ए क्या हो गया टू ए। हमारा आंसर हाजिर है, हमारा आंसर हाजिर है। देखो ये एक एक नंबर के पूछते हैं यार, बताओ एक एक नंबर के लिए पूछते हैं। चलो ये ए प्लस बी आप लोग पहले करो, एक सूत्र लगेगा, इसको मैं जानबूझ के इसलिए गया क्योंकि ट्रिग्नोमेट्री फलन फलन फंक्शन आ गया यहाँ पे। याद है मैं बोला था आव्यूह, आव्यूह में कोई संख्या भी रह सकता है। देखो अभी तक मैं संख्या या अल्फ़ाबेट लिया, इससे पहले मैं क्या लिया, इससे पहले भी अल्फ़ाबेट लिया, इससे पहले देखो संख्या लिया था, तो संख्या भी हो सकता है और यहाँ पे देखो फंक्शन भी हो सकता है, फंक्शन भी हो सकता है। तो मैं लिया ए प्लस बी, क्या होता है, अब कई लोग देख के डर जाते हैं इसको, पर डरना नहीं है, इसलिए पूरे वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस मैं करवा दे रहा हूँ। तो ए प्लस बी क्या होगा, ए प्लस बी, चलो ये तो कम से कम आप लोग मेरे से पहले करो। चलो रेस लगाते हैं, रुक जाओ, रेस लगाते हैं, तीन बोलूंगा वैसे ही आप लोग को लिखना चालू करना है, एक दो तीन, चलो लिखो, क्या आएगा, कॉस स्क्वायर एक्स, फिर क्या है plus sine square x, sine square x, उसके बाद sine square x plus cos square x, तो क्या है sine square x plus cos square x plus cos square x, फिर क्या है साइन स्क्वायर एक्स, फिर कॉस स्क्वायर एक्स, यहाँ पे sine square x plus cos square, okay ये हो गया साइन स्क्वायर एक्स और फिर कॉस स्क्वायर एक्स, मैं डायरेक्ट कर दिया भाई कॉस स्क्वायर एक्स, डायरेक्ट जोड़ रहा हूँ मैं, अब डायरेक्ट जोड़ रहा हूँ, लेकिन आप लोग को ये स्टेप करना है, आप लोग को ये स्टेप करना है, ठीक है। और फिर cos square x plus sine square x, तो ये हो जाएगा cos square x plus sine square x. चलो भाई बताओ, तो ए प्लस बी क्या आया, ए प्लस बी क्या आप लोग को मालूम है, एक सूत्र होता है त्रिकोणमिति में, sine square theta plus cos square theta is equal to one. तो यहाँ पे थीटा की जगह क्या है, एक्स है, यहाँ पे थीटा की जगह क्या है, एक्स है, तो यहाँ पे दिया है sine square x plus cos square x is equal to one. तो ये क्या हो गया वन, ये हो गया वन, क्योंकि cos square x plus sine square भी तो वन होगा। अरे दो प्लस तीन पाँच होता है तो तीन प्लस दो भी पाँच होगा, तो इसको मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूँ भाई cos square x plus sine square x Is equal to one. अरे दो प्लस तीन भी पाँच होता है, तीन प्लस दो भी पाँच होता है, है ना। तो ये वन हो गया, ये भी वन हो गया, ये भी वन हो गया और ये भी वन हो गया। ये लो, और मेरा आंसर भी वन हो गया, क्योंकि एक नंबर मेरे को आ गया, एक नंबर आ गया, बोलो एक नंबर आ गया। क्या आपको मिले क्या एक नंबर? हाँ भाई आप ही कोई मिलेंगे एक नंबर, ठीक है। अब क्या करना है, अब माइनस करना है, तो इसमें भी तो वही करेंगे क्या हम लोग, क्या करेंगे हम लोग, क्या करेंगे, ये है ए प्लस बी, ए क्या दिया हुआ है यहाँ देखो one three minus two five, ये माइनस का माइनस लगाओ यहाँ पे, माइनस का माइनस, आव्यूह बी क्या दिया है minus two five three four, okay भाई। अब देख लो कोटि टू क्रॉस टू की है, कोटि टू क्रॉस टू की है, ये भी टू क्रॉस टू की है। संगत अवयव के साथ क्या करूंगा, संगत अवयव के साथ इन दोनों को घटाऊंगा। अब देखो घटा रहा हूं, अब तक जोड़ रहा था, अब तक जोड़ रहा था, अब घटाने वाला हूं, तो ध्यान से देखो अब घटाने वाला हूं, तो ये हो जाएगा A plus, sorry A minus आएगा ना, हम लोग तो घटा रहे हैं ना, तो यहाँ पे ए माइनस बी आएगा, यहाँ पे भी ए माइनस बी आएगा, ये हो जाएगा A minus B, okay, A minus B, okay. चलो घटाता हूँ, वन माइनस और ये बी वाला one minus B, sorry A minus B ना, तो ए की वैल्यू क्या है वन माइनस बी की वैल्यू क्या है माइनस टू, फिर क्या है थ्री, थ्री माइनस फाइव, ये है माइनस टू माइनस थ्री, फिर क्या है फाइव माइनस फोर। क्लियर है, यहाँ पे ध्यान से देखते रहना ना, ए माइनस बी होता है तो ए का ये वाला अवयव, फिर माइनस का साइन और बी का ये वाला अवयव, है ना, ध्यान से देखना। अब इसको मैं क्या कर रहा हूँ, दोनों को घटाता हूँ, तो क्या आया ए माइनस बी की वैल्यू क्या आई, ध्यान से देखो, वन माइनस माइनस क्या होते हैं प्लस हो जाते हैं, तो वन प्लस टू थ्री हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, three minus five, three minus five, plus minus minus होता है, घटेगा, पाँच में तीन गया दो, और जोड़ घटाने में बड़ी संख्या का चिन्ह लगता है, बड़ी संख्या तीन है कि पाँच है, पाँच है, तो बड़ी संख्या के सामने कौन सा चिन्ह लगा है माइनस, तो यहाँ पे लगेगा माइनस। क्लियर, ये क्या है माइनस माइनस क्या होता है प्लस होता है, माइनस माइनस प्लस मतलब जुड़ेगा, तीन और दो पाँच हो गया, और जोड़ घटाने में हमेशा बड़ी संख्या का चिन्ह लगता है, तो बड़ी संख्या के आगे ऋण का चिन्ह है, तो मैं ऋण डाल देता हूँ। ये पाँच माइनस चार, पाँच माइनस चार होता है एक, और जैसे ये होता है मेरा आंसर आ जाता है, और एक नंबर हमारी झोली में, ओ झोली में आ गया हमारा, झोली में आ गया। बोलो अब क्या आप लोग से ये नहीं बनेगा? हाँ ये नहीं बनेगा आप लोग से। चलो ये देखो, ये सबसे मतलब अगर मैं बोलूँ कि बच्चे लोग का कंफर्टेबल किसमें किसमें हटता है, तो वो ये है गुणनफल में। तो देखो भाई प्लस हम लोग परिवर्त निकालना सीख गए, योगफल सीख गए और घटाना सीख गए, अब गुणा करना सीखते हैं। देखो ध्यान से देखना है, ध्यान से देखते रहना इसको, इसको थोड़ा सा समझ लो, फिर अगला क्वेश्चन में होमवर्क दे दूंगा।
ए इंटू बी, तो सबसे पहले ए लिख लो। ए, ए क्या है, टू फोर थ्री टू, ये मैं ए लिख लिया। अब उसके बाद ये गुणा, अब बी, बी क्या है, minus two five three four, okay sir ये है, ठीक है, टू फोर थ्री टू और उसके बाद minus two five three four. तो देखो इसको गुणा कैसे करते हैं, अब ध्यान से पूरा देखो आप लोग, इसका गुणा कैसे करते हैं। सबसे पहले किसको लेते हैं, सबसे पहले ध्यान से देखो किसको लेते हैं, इसकी पहली पंक्ति और इसका पहला स्तंभ, ठीक है, इसका पहला स्तंभ चिन्ह सहित। देखो आप क्या करते हैं, ए इंटू बी, आप लोग किसी को मत देखो, आप लोग किसको देखो, सिर्फ पहली पंक्ति और इसके पहले स्तंभ को देखो। तो देखो क्या करते हैं, इस दो का गुणा इससे करते हैं और चार का गुणा इससे करते हैं, ठीक है भाई। तो देखो क्या होगा, दो गुणा माइनस दो, यहाँ पे देखो दो गुणा माइनस दो, ठीक है, इसका काम हो गया, दो गुणा माइनस दो कर दिया तो इसका काम हो गया। अब उसके बाद क्या करते हैं, धन का चिन्ह लगाते हैं, धन का चिन्ह लगाते हैं। अब इसका गुणा इससे करेंगे तो चार गुणा तीन करेंगे, यहाँ पे करेंगे चार गुणा तीन, चार गुणा तीन हो गया यहाँ पे का। अब क्या करने वाला हूं मैं, ध्यान से देखो, अब क्या करने वाला हूं, ध्यान से देखते रहना ना, निपट जाओगे। देखो अब क्या करने वाला हूं, हो गया पहली पंक्ति पहला स्तंभ, अब पहली पंक्ति दूसरा स्तंभ, पहली पंक्ति दूसरा स्तंभ, तो दूसरे स्तंभ को ध्यान देना आप। अब दूसरे स्तंभ को ध्यान दो, पहली पंक्ति दूसरा स्तंभ, पहली पहले पहली पंक्ति पहला स्तंभ, अब पहली पंक्ति दूसरा स्तंभ। तो क्या करेंगे, इस दो का गुणा इस पाँच से करो, इस चार का गुणा इस चार से करो। देखो सबसे पहले इस दो का गुणा पाँच से करूंगा, यहाँ देखो इस दो का गुणा पाँच से किया, अब प्लस का चिन्ह लगा दो, फिर इस चार का गुणा इस चार से करो, तो इस चार का गुणा इस चार से किया। यहाँ तक बात क्लियर है क्या? क्या किया मैं, पहली पंक्ति पहला स्तंभ, फिर पहली पंक्ति दूसरा स्तंभ, हो गया काम। अब दूसरी पंक्ति पहला स्तंभ, अब दूसरी पंक्ति पहला स्तंभ करूंगा, दूसरी पंक्ति पहला स्तंभ, ध्यान से देखो, ये दूसरी पंक्ति, दूसरी पंक्ति, ये लो दूसरी पंक्ति और पहला स्तंभ करूंगा, दूसरी पंक्ति और पहला स्तंभ। तो क्या करूंगा, इस तीन का गुणा माइनस टू से, तो इस तीन का गुणा माइनस टू से, इसका काम हो गया पहली पंक्ति और इसका, ये तीन का काम माइनस दो का काम हो गया, फिर प्लस, फिर इस दो का गुणा तीन से करूंगा, इस दो का गुणा तीन से करूंगा।
ठीक है, क्या किया, पहली पंक्ति पहला स्तंभ, पहली पंक्ति दूसरा स्तंभ, हो गया, और कोई स्तंभ तो है नहीं। फिर दूसरी पंक्ति पहला स्तंभ, अब दूसरी पंक्ति दूसरा स्तंभ, दूसरी पंक्ति दूसरा स्तंभ, तो क्या करूंगा, तीन का गुणा पाँच से करूंगा, तीन का गुणा पाँच से किया मैं, फिर प्लस का चिन्ह डाला, फिर दो का गुणा चार से करूंगा, फिर दो का गुणा चार से करूंगा, ये हो गया, हो गया बस, हो गया बस। अब इसको सॉल्व कर दो भाई, इसको सॉल्व करो, ए इंटू बी क्या आया है देखते हैं, दो गुणा माइनस दो तो ये हो जाएगा माइनस चार प्लस चार तिया बारह, प्लस चार तिया बारह। अब इधर देखो, पाँच दूनी दस, चार चौक सोलह, पाँच दूनी दस और चार चौक सोलह। क्लियर है क्या भाई? अब ये क्या है, तीन दूनी छः या माइनस टू है तो ये माइनस छः हो जाएगा, माइनस छः प्लस तीन दूनी छः, ये तीन दूनी छः, ये क्या होगा, पाँच तिया पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह प्लस चार दूनी आठ, चार दूनी आठ। तो यहाँ पे ए इंटू बी क्या आ गया, ए इंटू बी क्या आ गया, बारह में चार गया, बारह में चार गया आठ, दस और सोलह होता है छब्बीस, छः और छः माइनस छः कट गया तो जीरो, पाँच और अट्ठारह कितना होता है तेईस। ये हो गया आंसर। ध्यान से देखो, अभी समझ में नहीं आया होगा तो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन लेने वाला हूँ। तो मैं क्या किया, पहली पंक्ति पहला स्तंभ, तो दो दूनी यहाँ पे टू इंटू माइनस टू, फिर फोर इंटू थ्री, फिर पहली पंक्ति दूसरा स्तंभ two into five four into four, दूसरी पंक्ति पहला स्तंभ three into minus two two into three, फिर दूसरी पंक्ति दूसरा स्तंभ three into five two into four. तो यहाँ पे गुणा किया, दो दूनी चार, यहाँ पे माइनस है तो माइनस चार तिया बारह, पाँच दूनी दस, चार चौक सोलह, तीन दूनी छः, यहाँ पे माइनस है तो माइनस, तीन दूनी छः, पाँच तिया पंद्रह, चार दूनी आठ, जोड़ दिया, बारह में माइनस चार आठ हो गया, दस और सोलह कितना होगा छब्बीस, प्लस सिक्स और माइनस सिक्स कैंसल, पंद्रह और आठ होता है कितना तेईस। ठीक है, तो ये समझ में आया। तो ये क्वेश्चन आप लोग मेरे से जल्दी करेंगे। तो मैं लिखता हूँ यहाँ पे हल, हाँ भाई ये लिख दो हल। अब हल में लिख रहा हूँ A into B, A into B, A क्या है two four three two into into one three two five. चलो भाई अब चलो मैं इंटू कर रहा हूँ, अब देखो समझ में आया कि नहीं। पहली पंक्ति पहला स्तंभ, पहली पंक्ति पहला स्तंभ, तो ये पहली पंक्ति पहला स्तंभ, तो दो गुणा एक, ये लो दो गुणा एक प्लस चार गुणा दो, चार गुणा दो हो गया। अब पहली पंक्ति दूसरा स्तंभ, तो दो का गुणा तीन के साथ, दो का गुणा तीन के साथ प्लस इस चार का गुणा पाँच के साथ, इस चार का गुणा पाँच के साथ हो गया।
पहली पंक्ति दूसरा स्तंभ भी हो गया। अगर तीसरा स्तंभ भी होता तो पहली पंक्ति तीसरा स्तंभ भी करते। पहली पंक्ति के साथ पूरा स्तंभ को खत्म करते हैं। पूरा स्तंभ खत्म हो गया, हाय लगा। अब दूसरी पंक्ति पहला स्तंभ, तो थ्री इंटू वन, ये थ्री इंटू वन, इस थ्री का मल्टीप्लाई वन से किए, प्लस टू इंटू टू, ये हो गया टू इंटू टू। अब क्या करेंगे, दूसरी पंक्ति दूसरा स्तंभ, थ्री इंटू थ्री, ये हो गया three into three plus two into five, two into five हो गया। अब गुणा कर दो, भाग कर दो, सॉरी भाग तो करेंगे नहीं क्योंकि भाग तो है नहीं, जोड़ घटाना गुणा क्या हो रहा है देख लेते हैं यहाँ पे। दो एकम दो, चार दूनी आठ, दो एकम दो प्लस चार दूनी आठ, तीन दूनी छः, पाँच चौक बीस, six plus twenty, six plus twenty, तीन एकम तीन, दो दूनी चार, तीन एकम तीन, दो दूनी चार, तीन तिया नौ, पाँच दूनी दस, तीन तिया नौ, पाँच दूनी दस। तो ए इंटू बी मेरा क्या आया, आठ दो दस, बीस छः छब्बीस, चार तीन सात, दस और नौ उन्नीस, और ये हो गया मेरा A N S W E R answer. समझ में आया? पहली पंक्ति पहला स्तंभ, कोई दिक्कत? पहली पंक्ति दूसरा स्तंभ, दूसरी पंक्ति पहला स्तंभ, दूसरी पंक्ति दूसरा स्तंभ, क्लियर है? और फिर कर दी हम लोग गुणा, दो धन आठ दस, डायरेक्ट कर रहा हूं देखो, तीन दूनी छः, चार पंचे बीस, छब्बीस, तीन एकम तीन और दो दूनी चार, तो चार तीन सात, तीन तिया नौ, पाँच दूनी दस, दस और नौ उन्नीस। तो आप लोगों माइंड में ना ऐसे डायरेक्ट डायरेक्ट भी आप लोग प्रैक्टिस करके देखो घर में, क्योंकि एग्जाम में तो स्टेप बाय स्टेप लिखोगे, लेकिन जब घर में हो ना तो थोड़ा सा ना एक स्टेप डायरेक्ट करने की कोशिश करो, देखो आपका माइंड पावर कितना साथ दे रहा है, माइंड पावर कितना साथ दे रहा है। क्लियर है क्या? अब देखो इसमें क्या लिखा है, आठवां प्रश्न, निम्नलिखित समीकरण में x तथा y के मानों को ज्ञात कीजिए। देखो अभी ये टाइप का जो क्वेश्चन है ना, चलन में है हमारा, चलन में है। तो मैंने परिवर्त आव्यूह देख लिया, मैंने योगफल देख लिया, घटाना देख लिया, गुणा करना देख लिया। अब यहाँ पे क्या आ रहा है, आव्यूह की समानता और अदिश गुणनफल का कंसेप्ट आ गया। देखो कैसे भाई, अब मैं हल लिखा, अब ध्यान से देखो, ये क्या है, दो बाहर में है और एक आव्यूह है, ये अदिश गुणनफल है, मतलब इस दो का मल्टीप्लाई इस आव्यूह के प्रत्येक अवयव से होगा, x से भी होगा, पाँच से भी होगा, सात से भी होगा, y माइनस थ्री से भी होगा। तो करते हैं दो का गुणा, तो क्या हो जाएगा, two x, two into five ten, सात दूनी चौदह, और यहाँ पे हो जाएगा two into y minus three. ये हो गया अदिश गुणनफल, अदिश गुणनफल हो गया, ठीक है। तो ये हो गया, अब प्लस कर दो, ठीक है, तो मैं ये बोल सकता हूं कि इस टू का इसके साथ गुणा कर दिया। अब ये क्या है, थ्री माइनस फोर वन और टू, मेरे को x और किसका y का मान ज्ञात करना है ना, ठीक है। अब ये क्या है, seven six fifteen fourteen, clear है क्या? क्लियर है भाई। अब इन दोनों को जोड़ना है। अब ये तो टू क्रॉस टू का कोटि का है, तो इसके संगत अवयव को मैं जोड़ दूंगा, क्योंकि यहाँ पे प्लस का साइन लगा है सर, प्लस का साइन लगा है ना, तो हम लोग संगत अवयव को जोड़ेंगे। टू एक्स इससे जुड़ जाएगा, ये इससे जुड़ जाएगा, ये इससे जुड़ जाएगा और ये इससे जुड़ जाएगा। क्लियर है ना? हाँ क्लियर तो होगा, क्योंकि मैं पढ़ा रहा हूँ तो क्लियर तो होना ही चाहिए। तो चलो जोड़ देते हैं, two x plus three, two x plus three, ये ten minus four, ten minus four, fourteen plus one, fourteen plus one, ठीक है। माइनस कैसे आया आप लोग को ये लग रहा है क्या? देखो टेन जोड़ रहा हूं ना मैं, ये देखो ये कैसा आया मैं आप लोग को बता रहा हूँ, है ये देखो ये टेन जोड़ रहा हूँ तो प्लस और ये माइनस फोर, ये माइनस फोर, फिर ये क्या है देखो इसको अंदर मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, टू वाई माइनस सिक्स ये लिखा प्लस इसका संगत अवयव है टू, ये अब क्या बचा, ये है ना seven six fifteen fourteen, seven six fifteen fourteen, clear है। अभी इसका काम खत्म नहीं हुआ है, यहाँ पे ध्यान से देखते जाओ, अभी और क्लियर क्लास बचा है। Two x plus three, okay sir, sir two x plus three, okay. फिर ये क्या है, टेन प्लस माइनस माइनस होता है, तो टेन माइनस फोर सिक्स हो जाएगा, ten minus four six, fourteen plus one fifteen, fourteen plus one fifteen. और ये क्या है देखो two x minus six plus two, तो माइनस छः प्लस दो कितना होगा, माइनस चार, तो टू एक्स माइनस फोर आ जाएगा, ये sorry two y minus four आ जाएगा। और फिर क्या है बराबर, बराबर क्या है seven six fifteen fourteen, seven six fifteen fourteen. अब आप लोग निकाल सकते हो क्या, अब आप लोग निकाल सकते हो क्या सर, कैसे करके निकाले? अरे प्रभु देखो इधर मैं क्या बोला, अब यहाँ पे बराबर जब आप लोग को दिख रहा है तो आव्यूह की समानता, आव्यूह की समानता में हम लोग पढ़े थे कि यहाँ का ए वन वन बराबर होगा बी वन वन के, ए वन टू बराबर होगा बी वन टू के, C sorry A one sorry A two one बराबर होगा बी टू वन का, ए टू टू बराबर होगा बी टू टू के। तो हम लोग एक्स और वाई फाइंड करना है, तो देखो एक्स कहाँ से निकल जाएगा, ए वन वन बराबर बी वन वन से निकल जाएगा, ए वन वन बराबर बी वन वन से निकल जाएगा। तो ए वन वन है two x plus three, B one one है सेवन, तो एक्स की वैल्यू देखो क्या होगी, two x seven minus three, तो ये हो जाएगा two x is equal to सात में तीन गया चार, तो एक्स की वैल्यू हो जाएगा चार बटे दो, तो एक्स की वैल्यू हो जाएगा दो।
अब y कहाँ से निकालूं, देखो y कहीं पे दिख रहा है, हाँ सर y दिख रहा है, बताऊं कहाँ पे, ए टू टू बराबर सर बी टू टू कर दो। ए टू टू क्या है sir, two y minus four is equal to B two two है सर फोर्टीन। इस क्या बोलते हैं चार को उधर भेजूंगा माइनस चार को, तो ये हो जाएगा टू वाई, चौदह प्लस चार अट्ठारह सर, तो y की वैल्यू अट्ठारह बटे दो मतलब नौ। तो सर x और y की वैल्यू मिल गई, तो सर जैसे ही उत्तर आएगा तो मैं खुश हो जाऊंगा और आंसर करके लिख दूंगा सर x बराबर दो सर और y बराबर नौ, और मेरा एक नंबर आ गया सर। क्लियर है क्या? और यहाँ पे देखो परिवर्त आव्यूह ये आपका होमवर्क है, परिवर्त आव्यूह ये आपका होमवर्क है, परिवर्त आव्यूह होमवर्क है, ए दिया है ए डैश निकालना है। और यहाँ पे एक्स वाई जेड का मान भी आपका होमवर्क है, आपका होमवर्क है। देखो यहाँ पे बराबर दिया है यानी कि आव्यूह की समानता, तो चलो मैं ही बोल देता हूँ, इतना बराबर इतना, इतना बराबर इतना, इतना बराबर इतना, इतना बराबर इतना, क्या लिखा है इज इक्वल टू लगा है। अब मैं करवा रहा हूँ तो होमवर्क नहीं दूंगा इसको। तो ये क्या हो जाएगा, x की वैल्यू क्या हो जाएगी, x की वैल्यू वन हो जाएगी, y की वैल्यू फोर हो जाएगी और z की वैल्यू थ्री हो जाएगी। ये लो आंसर। तो आपको मैं दस क्वेश्चन कराया, नौवा क्वेश्चन आप लोग को मैं होमवर्क दिया, तो आप लोग को इसका ए डैश बोलिए या ए की पावर स्मॉल टी या ए की पावर कैपिटल टी, ये भी है। अब इसका क्या होगा आप लोग लिख के बताइएगा, कमेंट करके बताइएगा। तो दस क्वेश्चन कराया, एक नंबर का पूरा ख़त्म कर दिया, वैरायटी ऑफ क्वेश्चन ले लिया मैं, वैरायटी ऑफ क्वेश्चन ले लिया, जितना था गुणा योग घटाना है ना, अदिश गुणा करना, आप परिवर्त निकालना, आव्यूह की समानता, देख रहे हो वैरायटी ऑफ क्वेश्चन ले लिया यार, वैरायटी ऑफ क्वेश्चन ले लिया। तो अब अगले वीडियो में छः नंबर के क्वेश्चन कराऊंगा, तब तक बच्चे इसको पढ़ते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.